हे गाइस, आज हम इस वीडियो में जानेंगे बीएसएफ में कांस्टेबल और ट्रेडमैन की वैकेंसी जारी की गई है। अगर आपने पहले से बीएसएफ में रजिस्ट्रेशन किया है तो दोबारा से आप लॉगिन करके कैसे फॉर्म अप्लाई करेंगे, इसके बारे में हम यहाँ पे आपको सारा प्रोसेस बताने वाले हैं। अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, तभी आपकी जो डाउट है वो क्लियर होगी। इसमें आपको प्रोफाइल नहीं बनानी है, प्रोफाइल में क्या क्या अपडेट करना है उसके बारे में हम आपको यहाँ पे सारा प्रोसेस बताने वाले हैं। कांस्टेबल और ट्रेडमैन की पोस्ट जारी की गई है, जिसमें ग्रुप बी, ग्रुप सी और ग्रुप डी की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। तो चलिए आवेदन फॉर्म अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो देखते हैं। यहाँ से Notification को व्यू करके चेक कर सकते हैं। यदि बीएसएफ में कोई भी कैंडिडेट पहले से फॉर्म फिल किए हैं तो आप लॉगिन करके ही फॉर्म फिल करेंगे, आप दोबारा से इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हम सारा प्रोसेस आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाले हैं। जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको मेल आईडी लिखनी है। जो आपने मेल आईडी एंट्री किया है रजिस्ट्रेशन करते समय वही मेल आईडी आप यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड आपको मेंशन करनी है, तो आपने जो भी पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड यहाँ पे आप मेंशन कर लेंगे। इसके बाद इस कैप्चा को यहाँ पे क्लिक करके रिपोर्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। यदि आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ से अपने पासवर्ड को दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। लॉगिन करते ही कुछ इस प्रकार से ऑप्शन मिलता है। ये इंस्ट्रक्शन नेसेसरी है, आप इसे पढ़ सकते हैं। ये फॉर्म फिल करने के लिए आपको मेंशन किया गया है कि क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होने वाली है।
इसे क्लोज करना है। आपने कितना भर्ती पोस्ट अप्लाई किया है नीचे आपको दिखाया जाएगा। अगर आपका प्रोफाइल कंप्लीट नहीं है तो पहले आपको प्रोफाइल कंप्लीट करना पड़ेगा। फिलहाल अभी आप डैशबोर्ड पे हैं। इस भर्ती को अप्लाई करने के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो क्वालिफिकेशन आपके प्रोफाइल में होनी चाहिए, तभी आप भर्ती पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने कंप्लीट सभी कुछ डिटेल्स फिलअप कर लिया है, कोई भी समस्या नहीं है, तो आपको यहाँ पे अप्लाई न्यू एडवर्टीजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि आपके प्रोफाइल में जो क्वालिफिकेशन इस भर्ती के लिए मांगी गई है वो क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने डिटेल्स को वेरीफाई करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। जो क्वालिफिकेशन इस भर्ती के लिए मांगी गई है वो क्वालिफिकेशन मेंशन करना अनिवार्य है। नीचे करना है, अपने क्वालिफिकेशन को यहाँ पे चेक कर लेना है। क्वालिफिकेशन अगर बिल्कुल प्रॉपर है तो आप अपने डैशबोर्ड पे आइए। इसके बाद क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इसके बाद अप्लाई न्यू एडवर्टीजमेंट के बटन पे क्लिक कर लेना है।
इसके बाद आपको फिर से थोड़ा सा नीचे आना है। आपको यहाँ पे तीन Notification मिल जाएगा। एक एक करके हम सारे फॉर्म को फिल करके दिखाएंगे। सो अलग अलग सारा प्रोसेस हम दिखाएंगे अलग अलग वीडियो में। फर्स्ट यहाँ पे हम जानेंगे ग्रुप बी के लिए कैसे आप फॉर्म फिल करेंगे। तो यहाँ पे अप्लाई here के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको पोस्ट को सिलेक्ट करना है कि आप कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं। यदि आपके प्रोफाइल में ये क्वालिफिकेशन रहेगा तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीन साल का डिप्लोमा का कोर्स मांगा गया है इंजीनियरिंग का, आपके पास है तो यहाँ पे यस करेंगे। इसके बाद आपको नीचे फिजिकल डिटेल्स मेंशन करनी है।
आप अगर हिल एरिया से आते हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यदि आप जनरल है तो आप जनरल को सिलेक्ट करेंगे। आपकी हाइट कितनी है और आपका चेस्ट कितना है, आपका वजन कितना है, वो यहाँ पे ऑटोमेटिक मेंशन हो जाएगा। ये जो आपने प्रोफाइल में लिखा है वही सारी डाटा यहाँ पे ऐड हो चुकी हैं। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है, जो क्वालिफिकेशन है उसका डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करेंगे, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप या तो आप डायरेक्ट इसमें अपलोड कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। इसके बाद यहाँ सेव एंड नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी प्रीवियस इन्फॉर्मेशन डिटेल्स शो हो जाएगा। ये सारे डिटेल्स आपके डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे दिखाए जाएंगे। आपको इसमें अपना प्लेस लिखना है, आप कहाँ के रहने वाले हैं। इसके बाद बगल में आपको एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जो भी एग्जामिनेशन सेंटर आपको नज़दीक लगे उसे आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको टोटल कितना अमाउंट फ़ी पेमेंट करना है वो दिखाया जाएगा। ये सीएससी चार्ज जोड़ के आपकी फ़ी दिखाई जा रही है। तो फिलहाल सभी कैंडिडेट के लिए फ़ी पेमेंट करना है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे नहीं मांगी जा रही है, जो सीएससी चार्ज है वो मांगी जा रही है, क्योंकि बीएसएफ की जो वेबसाइट है वो सीएससी से जुड़ी हुई है। तो अगर आप सीएससी चार्ज नहीं पेमेंट करेंगे तो फॉर्म जो है आपका सबमिट नहीं होगा। तो यहाँ पे पेमेंट करने का आपको बैंक दिखाया जाएगा, आपको इसे एक्सेप्ट करनी है और इसके बाद यहाँ पे पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अग्री एंड पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको ऑटोमेटिक पेमेंट करने के ऑप्शन पे रिडायरेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे आपको कई प्रकार के ऑप्शंस मिल जाएंगे, जिस भी ऑप्शन से आप पेमेंट करेंगे वो डिटेल्स लिख के आप मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके पेमेंट कर लेंगे। जब आपकी फॉर्म की फ़ी पेमेंट कंप्लीट हो जाएगी तब आपको आना है अपने डैशबोर्ड पे। वहाँ पे आने के बाद आपकी जो वैकेंसी है वो सारे वैकेंसी यहाँ पे दिखाए जाएंगे। आपको नीचे करना है। फिलहाल हमने ये ऊपर की वैकेंसी अभी अप्लाई किया है, तो ये हमने अभी इसका पेमेंट नहीं किया, इसलिए यहाँ पे हम बगल में साइड में जब करेंगे तो यहाँ पे हमारा पेंडिंग दिखाया जाएगा। यदि फॉर्म की फ़ी पेमेंट कर लेंगे तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट ले सकते हैं या तो आप पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। और यहाँ पे जो पेंडिंग का ऑप्शन आ रहा है ये भी यहाँ पे नहीं आएगा। प्रिंट करने के लिए देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करके प्रिंट करना पड़ेगा। फिलहाल हमने पेमेंट नहीं किया इसलिए पे का ऑप्शन आ रहा है। तो इस प्रकार से आप बीएसएफ में कोई भी वैकेंसी को फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। मैंने आपको सारा प्रोसेस इसमें बता दिया। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।